वी बिलीव दैट, ये सबसे इंपॉर्टेंट Explanation में से एक है लेसन का। हम ऐसा विश्वास करते हैं कि हिंदू सिविलाइजेशन, जो हिंदू संस्कृति है या सभ्यता है, इज है in the act of performing its most, इसका सबसे अधिक स्पेक्टेकुलर, विशेष दर्शनीय फीट ऑफ सिंथेसिस, जो कार्य है वो है संश्लेषण का या जोड़ने का, उसका परफॉर्मिंग करती रहेगी, यानी कि वो एक्ट माने कार्य करता रहेगा। राइटर ये कहना चाहता है कि जो हिंदू सभ्यता है उसका जो सबसे मुख्य उद्देश्य है वो है संश्लेषण, यानी कि संस्कृतियों को जोड़ना, और इस कार्य को वो बहुत ही स्पेक्टेकुलरली, बहुत अच्छे ढंग से लगातार परफॉर्म करती रहेगी। ठीक है, इन द पास्ट, भूत में, पास्ट में, इट हैज रिसीव्ड, इसने प्राप्त किया है, एडाप्टेड, अपनाया है, एंड डाइजेस्टेड, और हजम कर लिया है, एलिमेंट्स माने तत्व ऑफ मैनी डिफरेंट कल्चर्स। ये भारतीय सभ्यता की सबसे बड़ी निशानी है, इसीलिए इस, इस पार्ट को सबसे अच्छे से समझें, इसका Explanation सबसे ज़्यादा बार आया है। ये भारतीय या हिंदू सभ्यता के बारे में कहा गया है कि इसकी विशेषता है कि उसने दूसरी संस्कृतियों को अपने अंदर समाहित करने का सबसे बड़ा काम किया है। किसे किसे, जैसे Indo European, Mesopotamian, Iranian, Greek, Roman, Scythian, Turkish, Persian and Arabian, इतनी जगह के लोग भारत आए और भारत ने इन सब की संस्कृति को अपने में समा लिया। विद ईच न्यू इन्फ्लुएंस, ये अलग बात है कि हर नए प्रभाव से इट हैज समवॉट चेंज्ड, ये थोड़ी चेंज माने बदली है। हम ऐसा समझ सकते हैं इस उदाहरण से कि भारतीय संस्कृति एक पानी की तरह है, इसमें अलग-अलग रंग आए और उसमें घुल गए। ये अलग बात है कि हर रंग से उस पानी के रंग में थोड़ा परिवर्तन आया। इन संस्कृतियों ने इस संस्कृति को ऐसे ही थोड़ा बहुत प्रभावित किया, लेकिन कितना रंगीन हो जाने के बावजूद इसके अंदर जो बेसिक एलिमेंट है इंडियन कल्चर का, वो है इसका पानी होना, इसका तरल होना, इसका सरल होना, वो आज भी बना हुआ है। Now it is well on the assimilating the culture of the West. अब जो समय आया है ये भारत के संस्कृति का, वो पश्चिमी सभ्यता और संस्कृति को धीरे-धीरे अपने अंदर समेट रही है या उसे अपने अंदर समाहित कर रही है। अगला Explanation ध्यान दें, इससे भी इंपॉर्टेंट होगा।